नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं कल खेले गए जो इंडिया और Australia के बीच में मुकाबले में भारतीय टीम ने सीरीज अपने नाम करके वर्ल्ड कप 2023 का जो फाइनल हारा था उसका बदला ले लिया है। जहां दोस्तों काफ़ी बड़ा रिवेंज नहीं है, लेकिन जिस तरह से भारत की यंग ब्रिगेड ने इस परफॉर्मेंस की है, Australia की भी यंग ब्रिगेड थी लेकिन उतना ही यंग नहीं थी क्योंकि Australia के कुछ प्लेयर यहाँ पर मैच खेल रहे थे, लेकिन भारतीय टीम के सभी प्लेयर यंग थे और यंग टीम ने जिस तरह Australia को धूल चटाई है ये काफ़ी काबिल तारीफ़ है, क्योंकि जिस तरह से भारतीय टीम ने Australia को हराकर रिवेंज लिया है ये काफ़ी बड़ी बात है और ये काफ़ी बड़ा बैटल हो सकता है। और क्योंकि जिस तरह से सूर्य कुमार यादव की कप्तानशिप ने भारत की टीम ने Australia को चारों खानों तो जीत नहीं किया, लेकिन तीन एक से आगे होकर सीरीज अपने नाम करके काफ़ी बड़ा अचीवमेंट मान सकते हैं। इसे यंग प्लेयर इसमें से काफ़ी यंग प्लेयर निकल कर आए। हमारे यंग प्लेयर की बात करें तो इम्पैक्टफुल पारी खेली थी इसमें रिंकू सिंह, गायकवाड़ हैं, फिर जायसवाल हैं जो कि काफ़ी इम्पैक्टफुल इनिंग खेलते हुए नज़र भी आए हैं और अच्छी टीम के साथ ट्रैवल करने का ये काफ़ी बड़ा फ़ायदा इनको मिला है और अच्छी बल्लेबाजी भी इन्होंने की है। गेंदबाजी की तौर पर अगर जान देखें तो गेंदबाजी ज़्यादातर उतनी अच्छी नहीं हुई, लेकिन जिस तरह से हमारे स्पिनर्स ने, जिस तरह की रवि बिश्नोई ने पहले ओवर में या दूसरे ओवर में आकर विकेट चटकाई, काफ़ी काबिल तारीफ़ थी। कुछ हाई स्कोरिंग गेम भी हुए इस सीरीज़ में, लेकिन जिस तरह से भी हो मैचों में काफ़ी अच्छा रोमांच देखने को मिला। भारत के बल्लेबाजों ने Australia के गेंदबाजों पर डोमिनेट किया। ऑलवेज ये अच्छी गेम, अच्छी क्रिकेट साइड है Australia, लेकिन जिस तरह से भारत की यंग ब्रिगेड ने Australia को धूल चटाई ये काफ़ी काबिल तारीफ़ है, क्योंकि भारत के सब यंग प्लेयर हैं। इसमें सूर्य कुमार यादव शायद ही टी ट्वेंटी के रैंकिंग वन नंबर बल्लेबाज वही खेल रहे हैं, लेकिन इसके अलावा कोई भी इतना एक्सपीरियंस वाला बल्लेबाज नहीं है। श्रेयस अय्यर भी कल ज्वाइन किए, लेकिन वो भी कुछ अच्छा खास नहीं कर पाए, लेकिन जिस तरह से भारतीय टीम ने इस जीत को एंजॉय किया काफ़ी काबिल तारीफ है और सीरीज़ भी अपने नाम की है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी। आज हम उसका सिनेरियो या उसकी बात करने वाले हैं, क्योंकि जिस तरह से कल के मैच में श्रेयस अय्यर श्रेयस अय्यर वाइस कैप्टन के तौर पर आया, उनका बल्ला नहीं चला, ये भी भारत को सोचना होगा, क्योंकि श्रेयस अय्यर भी फाइनल में भी इसी तरह से आउट हो गए थे और अपनी टीम को एक मुसीबत में डाल के चले गए थे, क्योंकि जिस तरह से उनका फॉर्म लगा हुआ था, सेंचुरी पे सेंचुरी लगा रहे थे, अगर वो इस थोड़ा और रुकते तो शायद हम वर्ल्ड कप का फाइनल भी हमारे नाम कर सकते। लेकिन आज के मुकाबले में काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी देखने मिली। ट्रेविस हेड भी जो भी अच्छी तरह से Australia की तरफ से ट्रेविस हेड ने भी काफ़ी आक्रामक बल्लेबाजी की, थोड़े रन शॉर्ट रहे, उनकी एक कमजोरी भी रही क्योंकि उनके जो कैप्टन है मैथ्यू वेड वो काफ़ी नीचे खेलने आए और वहाँ से not out करके चले गए। एक समझ में नहीं आया उनकी कैप्टनशिप किस तरह से करते, वो हार्ड हिटर बल्लेबाज थोड़ा ऊपर आके खेलते तो शायद वो जीत भी सकते थे। चलिए ये तो थी, हमें क्या करना है, क्योंकि हम इंडिया ऑलमोस्ट सीरीज जीत चुका है, हमें उसकी बधाई देनी चाहिए। और सूर्य कुमार यादव ने भी अच्छी कप्तानशिप की है और उनके बॉलर बैटर में काफ़ी साथ दिया। इसी तरह की हम एनालिसिस हमारे चैनल पर लाते रहते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye.